आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे आज RCom के बारे में। Anil Ambani जी की कंपनी है और देखिए लग रहा है Anil Ambani जी की कंपनियों का टाइम बदल रहा है, बहुत अच्छा। टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से बताएंगे, थोड़ा सा सतर्क होने की भी जरूरत है। ये स्टॉक आगे मल्टीबैगर बनने के लिए तैयार है यहां से भी, बट आपको राइट लेवल पर बाय करना चाहिए। राइट स्ट्रेटजी क्या होगी RCom की, और साथ ही साथ में जो लेटेस्ट न्यूज है, 20 साल का लाइसेंस के लिए अप्लाई किया है, यहां पर अपनी कंपनी के बहुत बड़े रिवाइवल प्लान बना रहे हैं मुकेश अंबानी जी के साथ मिलकर। Please consult your financial advisor before investing in trading. आपको शायद जैसे पता ही हो, इनके रिवाइवल प्लान में चल रहा है कि जो इनकी RCom की कंपनी है उसके लाइसेंस को एक्सटेंड करेंगे ताकि जो लाइसेंस मिलेगा वो उस लाइसेंस को ये सेल कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, इनके भाई मुकेश अंबानी जी के कुछ जो नेटवर्क एरिया है वहां पर इनके पास लाइसेंस है, उनके पास लाइसेंस नहीं है, तो दोनों के बीच में एग्रीमेंट होकर उसको सेल कर सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छी खबर है और साथ साथ में अपनी कंपनी को रिवाइव भी करेंगे। इन्होंने एंड टू एंड ओवरहॉल का प्लान बनाया है। The people close to the matter have told, ये आगे चलकर बहुत बड़े लेवल पर कम्युनिकेशन की कंपनी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। आपको शायद पता ही हो, बैंक्रप्सी का काम चल रहा है इनका, बट इन्होंने 20 साल के लिए लिया है इसका spectrum और इन्होंने कहा है कि रनिंग इट्स enterprise business. इनके पास डाटा सेंटर बहुत बड़ा है। भारत की जो इंडिया डाटा लोकलाइजेशन पॉलिसी है उसके चलते हुए भी डाटा सेंटर की बहुत ज्यादा जरूरत होगी और ये RCom कंपनी उसके तरह से अपने enterprise सॉल्यूशन का काम करेगी यहां पर, इंक्लूडिंग the licence. तो ये बहुत अच्छी खबर है। इसके चलते हुए स्टॉक मार्केट ने इसको थम्स अप दिया है। यहां से अगर हम बात करें, बड़ी न्यूज ब्रेकआउट किया हमारे चैनल ने एनसीएलटी का व्यू के रेफरेंस में। एनसीएलटी ने क्वेश्चन पूछा है कि भाई तुम्हारा तो एनसीएलटी में रेजोल्यूशन चल रहा है, ओनर कौन रहेगा इसका? तो यहां पर उन्होंने इसके बारे में बात की है। डबल डिजिट टारगेट है आगे आने बताने वाले समय के लिए। और देखिए इनकी अगर हम बात करें यहां पर जो कंपनी है एसएटी के रेफरेंस में, उन्होंने पहले 1 करोड़ की पेनल्टी लगाई थी इनकी यहां पर, जो उन्होंने non proper disclosure of credit rating के बारे में किया था, तो वो उसको रिड्यूस करके 10 लाख कर दिया है। तो 90 लाख का सीधा प्रॉफिट बना है, वो पेनल्टी अब पे नहीं करनी पड़ेगी। 1 करोड़ से सिर्फ 10 लाख रह गया है। उन्होंने कहा थोड़ी हार्श पेनल्टी लगी थी। काफी लोग इस स्टॉक में बहुत बियरिश थे RCom में। हमारा व्यू शुरू से ही इस स्टॉक में बहुत बुलिश था और हमने इस स्टॉक को अपने पेड मेंबर्स को और खुद भी अपने पोर्टफोलियो में काफी नीचे के लेवल पर रखा है। अभी तो ऑलमोस्ट 2.5 गुना पैसा हो चुका है जो स्टॉक हमने इसमें निवेश किया था। अगर आप चाहें तो इसको अपने राइट लेवल पर पोर्टफोलियो में निवेश कर सकते हैं। अब सारे बियर्स जो हैं यहाँ से दुम दबाकर भाग रहे हैं। ये बहुत अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके लिए, आप चाहें तो इसमें अपना पैसा लगा सकते हैं। प्राइस का टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से देखेंगे क्या होंगे राइट लेवल इसको खरीदने के लिए। देखिए आज भी यहां पर एक डिप आया था, चार रुपए पच्चीस पैसे का अपर सर्किट लग रहा था, पर पांच मिनट के अंदर वो तीन रुपए पिचानवे पैसे पे चला गया और यहां पर करीब तिरपन मिलियन शेयर हैंड एक्सचेंज हुए हैं इस टाइम पर। तो ये जो भी डिप आया वो यहां पर खरीद लिया गया है एट लोअर लेवल्स। अगर हम बुलिंजर बैंड की बात करें, बैंड बहुत बढ़ चुका है और बैंडविड्थ जो है हंड्रेड परसेंट हो चुकी है। यहां पर ये क्लियर इंडिकेशन है कि ये एक ओवरबोर्ड जोन में आ चुका है। तो नए एंट्री के लिए हम यहां पर क्षमा चाहेंगे, कुछ दोस्तों को ये बात अच्छी ना लगे, पर नए एंट्री के लिए हम रिटेल निवेशकों को थोड़ा सा अलर्ट करना चाहते हैं। Please do not enter fresh entry here. जिन लोगों ने यहाँ पर लोअर लेवल पर एक रुपए से दो रुपए के बीच में खरीदा है उनके लिए बहुत अच्छी लेवल है, यहाँ पर कुछ प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए। एलिगेटर इंडिकेटर के बेसिस पर तीन रुपए इक्कीस पैसे का पहला सपोर्ट लेवल है। सुपर ट्रेंड के बेसिस पर तीन रुपए साठ पैसे का सपोर्ट है और यहाँ पर अगर हम सुपर ट्रेंड के साथ में आरएसआई का लेवल देखें तो 95 का आरएसआई का लेवल पहुंच गया है, जो कि काफी ओवरबोर्ड जोन है। तो दोस्तों थोड़ा सा सतर्क रहिए, मत खरीदिए यहाँ पर। अगर वोर्टेक्स इंडेक्स को देखें तो वोर्टेक्स इंडेक्स के बेसिस पर इसने यहाँ पर फिर से अपवर्ड ट्रेजेक्टरी शुरू कर दी है। हो सकता है फर्दर अप मूव करे, पर कंसोलिडेशन भी एक पॉसिबिलिटी है। वॉल्यूम को देखेंगे तो देखिए पहले वॉल्यूम बहुत नेग्लिजिबल था, करीब 10 मिलियन के आसपास शेयर ट्रेड हुआ करते थे। अब पिछले टाइम से काफी मोमेंटम एक्टिविटी आ रही है, 181 मिलियन, 162 मिलियन, 173 मिलियन आज भी, तो काफी अच्छे लेवल पर यहाँ पर स्टॉक ट्रेड कर रहा है। पर जिस तरह के लेवल्स हैं की सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल के रेफरेंस में, आपको वहीं पर सपोर्ट पर ही खरीदेगा। करंट मार्केट पर थोड़ा अवॉइड कीजिए। वॉल्यूम कंफर्म कर रहा है कि यहाँ पर कुछ बड़े लोग निवेश कर रहे हैं। दो महीने का रिटर्न 81%। आप चाहे तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। ये रहा मेल आईडी और आपके लिए चार वीडियो प्रस्तुत हमारे चैनल के। जय हिंद, जय भारत, बाय।